नमस्कार दोस्तों, नई वीडियो के अंदर एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज की जो वीडियो है दोस्तों वो इस SMPS पर बनाई गई है। इस SMPS का जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ होता है, ferritecore transformer, ये किस प्रकार चेक किया जाता है, ये ख़राब है या सही है। होता क्या है कई बार दोस्तों कि ये सारी जो सप्लाई होती है हमारी बिल्कुल सही होती है, लेकिन ये ट्रांसफार्मर की वजह से, इसके अंदर फॉल्ट होने के वजह से ये कोई भी वोल्टेज है वो नहीं निकालता है। तो आज हम इसे चेक करना सीखेंगे। SMPS, इस SMPS के अंदर जो भी फॉल्ट आते हैं सारे मैंने रिपेयरिंग करके बता रखी है, लेकिन इसके बारे में कमेंट आ रहे थे कि अगर ये सर ETD है इसकी या ferrtecore transformer जो लगा हुआ है इसके अंदर, तो ये अगर ख़राब है तो हम इसे किस प्रकार चेक कर सकते हैं, वो भी मल्टीमीटर से। तो वो ही वीडियो में इसके अंदर मैं बताऊंगा आपको आज। तो वीडियो में दोस्तों बने रहना। तो सबसे पहले क्या करना होगा, ये जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है इस ट्रांसफार्मर को हमने सोल्डरिंग आयरन की मदद से बाहर निकाल लेना है। तो मैंने इसको पहले से ही डिसोल्डर करके रख रखा है ताकि ये टाइम ज़्यादा ख़राब ना हो वीडियो के अंदर। तो इस ट्रांसफार्मर को चेक करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा दोस्तों, इस ट्रांसफार्मर के अंदर जो भी वाइंडिंग लगी हुई है वो वाइंडिंग है वो आंतरिक तरीके से किस प्रकार जुड़ी हुई है, तो उसका हमें नॉलेज होना ज़रूरी है, तभी ये ट्रांसफार्मर हम टेस्ट कर पाएंगे। सभी जो SMPS होते हैं उसके अंदर ये ट्रांसफार्मर लगा हुआ होगा। तो ये जो ट्रांसफार्मर है ये किस प्रकार है वो मैं इस पेज पर आपको बताता हूँ कि ये अंदर से किस प्रकार है, इसकी जो कॉइल है वो कैसे वाइंड की गई है। तो देखिए, इसकी प्राइमरी साइड के अंदर दो कॉइल होगी, एक तो जिसको हम इनपुट वोल्टेज करते हैं वो हो गई, ये हो जाती है मेन होगी, और दूसरी इसके साइड में ही प्राइमरी वाली साइड में, इस वाली साइड में ये जो दो कॉइल है वो इस वाली साइड होगी, और यहाँ पर जो ये कॉइल बनाई है ये होती है एक्सिलरी होती है। तो और बीच में ये इसकी कोर होती है इस प्रकार, और जो सेकेंडरी होती है उसकी सेकेंडरी वाली साइड एक ही कॉइल होगी। कॉइल टोटल ये एक ही होती है, लेकिन क्या किया जाता है इसके अंदर अलग अलग वोल्टेज के लिए अलग अलग जगह से टैपिंग निकाल ली जाती है। कॉइल एक ही होती है टोटल, लेकिन अलग अलग जगह से टैपिंग ले ली जाती है। जैसे ये जो अब SMPS है इसके अंदर क्या है, 12 वोल्ट, 5 वोल्ट, 24 वोल्ट, 3.3 वोल्ट, अलग अलग वोल्टेज की हमें डिमांड के हिसाब से हमने अलग अलग जगह से अगर टैपिंग ले ली जाती है तो वो इस प्रकार टैपिंग निकाली जाती है। मान लो यहाँ पर 5 वोल्ट मिल जाएगा, यहाँ पर 12 वोल्ट मिल जाएगा, यहाँ पर 24 वोल्ट मिल जाएगा। इस टाइप से यहाँ पर टैपिंग निकाल ली जाती है। अब ये जो ट्रांसफार्मर होते हैं इसके अंदर देखिए, जो इसके अंदर तो मल्टी टाइप की वोल्टेज निकाल ली जाती है, तो ये टैपिंग ज़रूरी होती है। लेकिन जो कई SMPS होते हैं, जैसे मान लो 12 वोल्ट का SMPS हो गया, 24 वोल्ट का हो गया, 9 वोल्ट का हो गया, या 5 वोल्ट का कोई अडोप्टर है, तो उसके अंदर क्या है, सिर्फ एक ही कॉइल लगी होती है ये, और इसके अंदर कोई टैपिंग नहीं निकाली जाती, सीधी यहाँ से और यहाँ से सप्लाई ली जाती है। लेकिन जो ये DTH वाला SMPS है, इसके अंदर यहाँ पर एक इसके अंदर नेगेटिव रहता है और बाकी सब वो पॉजिटिव रहते हैं। अलग अलग जगह पर अलग अलग वोल्टेज मिलती है, तो उस हिसाब से वोल्टेज ले ली जाती है। और ये जो कॉइल है वो एक ही होती है। तो अब क्या है, वो अंदर से ये इस प्रकार जुड़ी हुई है, हमें पता चल रहा है कि जो मेंस है इसकी, उसका ऑक्सिलरी के साथ कोई कनेक्शन नहीं है और ना ही इसके साथ कोई कनेक्शन नहीं है। और जो इन दोनों के अंदर जो वोल्टेज पैदा होगी वो मेंस के अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र बनेगा वोल्टेज देने से, उसके कारण ही वोल्टेज होगी। तो ये आपस के अंदर अगर शॉर्ट वगैरह हो जाती है या ओपन हो गई तो ये है ट्रांसफार्मर आउटपुट वोल्टेज है वो देना बंद कर देता है। देखिए अगर ये ओपन हो गई तो इसके अंदर कोई वोल्टेज ही नहीं जाएगी ओपन होने पर, तो इसके अंदर ना कोई चुंबकीय क्षेत्र बनेगा और ना ही इनके अंदर कोई वोल्टेज पैदा होगी, क्योंकि जो वोल्टेज दूसरी के अंदर प्राइमरी और ऑक्सिलरी के अंदर जो वोल्टेज पैदा होनी है वो इसके चुंबकीय क्षेत्र से ही होनी है, और चुंबकीय क्षेत्र तभी बनेगा जब इसके अंदर वोल्टेज जाएगी। तो ये ओपन हो गई तो इसके अंदर वोल्टेज नहीं पैदा होगी। अगर ये सही है, मान लो ये है हमारी सही है, लेकिन ये ख़राब है और ये भी सही है, तो अगर ये सही है और ये ख़राब है तो इसका काम होता है एक्सिलरी, ये फीडबैक का काम करती है इसके लिए, इस आईसी के लिए फीडबैक का काम करती है ये। स्टार्ट के अंदर तो ये जो कंपोनेंट लगे होते हैं ये उसको स्टार्ट करवाते हैं, लेकिन जैसे ही SMPS के अंदर एक बार वोल्टेज चली गई उसके बाद में ये जो ऑक्सिलरी वाइंडिंग जो इसकी होती है इसके अंदर वोल्टेज पैदा होती है उस चुंबकीय क्षेत्र से जो वोल्टेज जाने से बन गया है मेंस के अंदर, तो बाद में ये फीडबैक भेजे रखती है। तो अगर ये ओपन हो गई तो उस समय क्या होगा, SMPS एक बार तो वोल्टेज निकालेगा जब सप्लाई देंगे, सप्लाई देने पर एक बार वोल्टेज देगा, लेकिन ऑक्सिलरी की तरफ से कोई भी फीडबैक नहीं मिलने के कारण ये वापस है वो वोल्टेज है वो जीरो हो जाएगी। तो अगर ये ख़राब है तब भी वोल्टेज नहीं बनाएगा। और अगर मान लीजिए सेकेंडरी हमारी ख़राब है कहीं से, ये दोनों ही सही हैं और सेकेंडरी भी कहीं से ओपन है, हालांकि सेकेंडरी बहुत कम ओपन होती है, अगर सेकेंडरी भी कहीं से ओपन हो गई है तो यह आउटपुट के अंदर वोल्टेज देना बंद कर देगा, क्योंकि इसके अंदर कोई कनेक्शन नहीं रहेगा इनके बीच में, तो ये कोई भी वोल्टेज यहाँ पर नहीं मिलेगी। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो अब इसको टेस्ट करके देखते हैं किस प्रकार टेस्ट करनी। उससे पहले इसमें आपको इसका बता देता हूँ कि किस प्रकार कितनी वैल्यू आनी चाहिए। देखिए मेंस के अंदर ना, मेंस जो है इसका, मेंस के अंदर 4.1 4.2 के करीब रेजिस्टेंस वैल्यू आएगी। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, आप ये नोट भी कर लेना, या तो 4.1 आएगी या 4.2 आएगी या 4 भी हो सकता है यहाँ पर। तो मेंस के अंदर मल्टीमीटर से 200 की ओम के अंदर रेजिस्टेंस सेट करने पर ये वैल्यू आनी चाहिए। और जो ऑक्सिलरी है इसकी, ऑक्सिलरी के अंदर 0.8, 0.9 या 1 ओम के करीब अगर वैल्यू आती है तो आप समझ लेना कि इसकी जो मेंस और ऑक्सिलरी है वो दोनों सही है। अब सेकेंडरी के अंदर क्या रहता है, सेकेंडरी अलग अलग ये जो ट्रांसफार्मर होते हैं वो अलग अलग पावर के लिए बने होते हैं, अलग अलग एम्पियर के हिसाब से बने होते हैं। तो आपको यहाँ पर रेजिस्टेंस चेक करने की ज़रूरत नहीं है, आपने सिर्फ क्या करना है, यहाँ पर देखना है कि यहाँ पर वैल्यू की आ रही है या नहीं आ रही है, शॉर्ट टाइप तो नहीं बता रहा। और इनका यहाँ पर जैसे मान लो एक मल्टीमीटर की प्रोब यहाँ पर रख ली, इसका सिर्फ इनके साथ शॉर्टिंग चेक करनी है हमें। एक बार यहाँ पर रख ली और फिर इन दोनों के साथ टेस्ट करना है। इन दोनों के साथ इसके सेकेंडरी का कोई भी लिंक नहीं होना चाहिए, एक बात तो ये होगी। और फिर यहाँ पर भी रख कर देख लेंगे। वैसे तो बात एक ही है कि यहाँ पर एक कॉइल है लगी हुई है पूरी, तो यहाँ से भी वैल्यू नहीं आनी चाहिए, चाहे वो आप किसी भी पिन पर इसके रखें प्रोब। तो एक यहाँ पर रख लेनी है आपको और फिर इनके साथ में कंटिन्यूटी टेस्ट करनी है कि इनके साथ कोई शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं बता रहा है। इन दोनों कॉइलों का आपस में कोई भी संबंध नहीं होता, तो इन दोनों तीनों के साथ में एक दूसरे की कोई भी कंटिन्यूटी नहीं बताना चाहिए। अब मान लीजिए मैं यहाँ पर इस कॉइल को टेस्ट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मुझे मल्टीमीटर से 200 ओम की, अब मैं टेस्ट करके दिखा देता हूँ, 200 ओम की कंटिन्यूटी मोड में इसको मत सेट रखना। एक बार आप कंटिन्यूटी मोड में तभी सेट करना जब इस एक दूसरे के साथ में इसका कनेक्शन आप देख रहे हैं कि कोई वाइंडिंग एक दूसरे के साथ शॉर्ट नहीं है, तो उस समय आप कंटिन्यूटी मोड में सेट कर लेना, लेकिन पहले कंटिन्यूटी मोड में सेट मत करना। तो अब मैंने बताया था कि प्राइमरी वाली साइड होती है उसकी साइड दो कॉइल लगी होती है, ये एक कॉइल होगी और ये दूसरी ये कॉइल होगी। ये मेंस है इसकी और ये है इसकी एक्सिलरी कॉइल है। तो मैं यहाँ पर टेस्ट करके दिखाता हूँ पहले आपको। पहले इसका मेंस चेक करते हैं कि मेंस के अंदर कितनी वैल्यू बता रहा है ये। ये देखिए लगभग 4.12 के करीब ये रेजिस्टेंस बता रहा है, तो इसका मतलब 4 भी हो सकता है, मैंने बताया था यहाँ पर 4 भी हो सकता है, इसके करीब यहाँ पर वैल्यू आनी चाहिए। तो इसकी अगर ये इतनी वैल्यू आ रही है तो इसका जो प्राइमरी की जो मेंस है वो बिल्कुल सही है। तो इसकी अब एक्सिलरी चेक करते हैं, यहाँ पर इसके मैं रख लेता हूँ, देखिए 1 ओम 0.9 के करीब ये आ रहा है, तो बिल्कुल सही है ये। अब इन दोनों में ये टेस्टिंग करनी है कि इन दोनों का तो आपस में कोई संबंध नहीं है। तो पहले ये एक की पिन होगी एक कॉइल की, और ये दोनों हैं वो एक की होगी। तो इन दोनों के बीच में कोई लिंक नहीं होना चाहिए, कोई भी कंटिन्यूटी नहीं आनी चाहिए। चाहे आप कंटिन्यूटी मोड में सेट कर लो, चाहे रेजिस्टेंस मोड में सेट कर लो। तो इन दोनों के बीच में क्योंकि इंटरनल जो है इनका कोई कनेक्शन नहीं है, तो यहाँ पर भी कोई वैल्यू नहीं आनी चाहिए। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना। अगर वैल्यू आ रही है तो आपका ख़राब है ये, और अगर यहाँ पर वैल्यू नहीं आ रही है, कोई भी वैल्यू नहीं आ रही है या कम वैल्यू आ रही है, जितना मैंने बताया है किसी भी कॉइल में कम वैल्यू आ रही है तो वो शॉर्ट होगी, और बिल्कुल भी वैल्यू नहीं आ रही है तो वो ओपन होगी, तो फिर वो चेंज करना पड़ेगा आपको। तो अगर यहाँ पर वैल्यू सही आ रही है, देख लेना आप 4.21 के करीब वैल्यू आएगी। अगर कम वैल्यू आ रही है तो समझ लेना ये इसकी वाइंडिंग है वो शॉर्ट है। अगर वैल्यू बिल्कुल भी नहीं आ रही तो इसका मतलब ये ओपन है। इसी प्रकार इसका होगा, 1 ओम के करीब इसकी वैल्यू आ रही है तो ठीक है, इससे कम आ रही है 0.8 से कम आ रही है, 6 जैसे 0.6 0.7 आ रही है, तो उस कंडीशन के अंदर ये शॉर्ट हो सकती है, तो वो फिर चेंज करना पड़ेगा। और सेकेंडरी का आपने क्या करना है, सिर्फ इन दोनों सिरों पर ही इसकी टेस्टिंग करनी है कि यहाँ पर ये कंटिन्यूटी सही बता रहा है या नहीं बता रहा। कितना भी हो सकता है इसका रेजिस्टेंस। अगर इसका मैंने बताया था कि ये इसकी जो सेकेंडरी होती है बहुत कम ख़राब होती है, प्राइमरी के अंदर ही ज़्यादा फॉल्ट होता है, इसकी जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है उनके अंदर ही फॉल्ट होता है। तो आप सेकेंडरी के अंदर कंफ्यूज मत होना, सेकेंडरी के अंदर ज़्यादा फॉल्ट नहीं होता है। तो इस प्रकार आप इसको टेस्ट कर सकते हैं। कोई भी SMPS हो उसके अंदर ये ज़रूर लगा हुआ होगा, लेकिन इसको टेस्ट किया कैसे किया जाता है इसके बारे में कमेंट ज़्यादा आ रहे थे तो मैंने इस पर वीडियो बना दी। आप इस प्रकार टेस्ट कर सकते हैं। इन दोनों तीनों का आपस में कोई भी कनेक्शन नहीं होना चाहिए, एक बात तो आपने ये ध्यान रखनी है। और जो रेजिस्टेंस बताया है उससे कम अगर रेजिस्टेंस आ रहा है तब तो वो शॉर्ट होगी, और रेजिस्टेंस सही आ रहा है तो सही होगी, वो इतना ही रेजिस्टेंस आना चाहिए। अगर रेजिस्टेंस नहीं आ रहा है तो वो ओपन है। और सब पर एक एक बारी एक एक कॉइल के एक एक सिरे पर आपने सब पर मल्टीमीटर की एक प्रोब रखकर दूसरों के साथ टेस्ट करनी है। पहले इस पर रख ली, एक पर रख ली, तो इसके साथ कोई कंटिन्यूटी नहीं बताना चाहिए और ना इसकी सेकेंडरी के साथ में कोई कंटिन्यूटी बताना चाहिए। तो ऐसे करके आपने टेस्ट कर लेना है। ये बिल्कुल आसान है, आप आराम से कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। वीडियो आपको दोस्तों पसंद आई होगी, कमेंट में बताना ज़रूर दोस्तों वीडियो कैसी लगी है आपको। और SMPS पर वैसे मैंने सारी वीडियो बना रखी है, अगर आप नहीं देखी है तो वो वीडियो है वो आप जाकर देख सकते हैं। तो जो भी नए व्यूवर हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें। दोस्तों धन्यवाद।